हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल और आज का हमारा वीडियो LED हेडलाइट पे होने वाला है क्योंकि आज मैं अपने हीरो प्लेजर के हेडलाइट को रिप्लेस करने वाला हूं तो इस बार जो मैं बल्ब यूज करूंगा वो है निकावी वाइट LED बल्ब ये बल्ब आपके लिए चीप एंड बेस्ट होने वाला है क्योंकि इस टाइप का जो बल्ब होता है वो ज्यादा तर आपको 1000 रुपे के उपर ही मिलेगा अगर किसी अच्छे कंपनी खा लेते हैं आप पर ये बल्ब आपको 700 रुपे का मिल जाएगा और क्वालिटी वाइ तो अन्बॉक्स करने के बाद ये एलेडी इंस्टॉलिंग कीट है इसमें आपको डिफरेंट टाइप के प्लेट मिलेंगे जिसका यूज करके आप अलग-अलग टाइप के मोटर साइकल में आप इसको इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और आपको एक स्प्रिंग मिलेगा और स्क्रू मिलेगा और यह है एलीडी बल्व इसका मौडल नंबर है इसमें फॉर एलीडी चिप दी गए है और इसके ब्रैटनेस पॉर्टी फॉर हंडड्र ल्यूमिनेस है और इसमें जो दो लेडी चिफ है वो low beam का काम करेगा और बाकी चारो high beam का और इसके heat को कम करने के लिए इसके पीछे साइड एक छोटा सा फैन दिया गया है और यह waterproof है और यह h4 connector type है installation बिल्कुल plug and play है इसका input voltage DC 9V to 18V है और इसका color temperature 6500 Kelvin है तो चलिए दोस्तों अब हम इसको स्कूटी में install करते हैं तो इसको install करने से पहले हमें headlight setup को remove करना होगा और इसको मैंने आपको पहले भी remove करके दिखाया तो आप प्लीज मेरी उस वाले वीडियो को देखें तो मैं फटाफट इसको remove कर लेता हूं तो दोस्तों installation के लिए यहां different type के plate दिए गए हैं तो इसमें जो पहले से जो प्लेट लगा हूँ है उसका मेरे को ती में यूज नहीं है तो मैं इसको यहां से निकाल लेता हो और मेरे वाले स्कोटी में इस टाइप का जो plate है वो यूज होगा तो मैं इस plate को इसमें डाल के और इसके साथ जो एक screw दिया गया था उससे इसको टाइट कर लेना है तो जैसे मैंने उस बल्ब को क्लैम्ट से निकाला था वैसे इस बल्ब को क्लैम्ट से उसमें इंस्टॉल करना है अब इसको डवल स्टाइड टेप की मदद से यहां पर इंस्टॉल कर लेना है अब कनेक्टर को यहां कनेक्ट कर लेंगे हम और यहां आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने यह एलेडी ओन किया तो एलेडी ओन होने के बाद यहां जो फैन जो लगा हुआ था छोटा सा पीछे वो भी ओन हो चुका है जो की हीट डिसीपेशन का काम करता है तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको रात के टाइम इसको ड्राइब करके आपको इसके लाइट को दिखाता हूँ और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक सेयर और सब्सक्राइब करना ना बूलें तो फिर मिलते हैं अगले हपते एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू तो अब हम हेडलाइट कॉन कर लेते हैं कि यह अपका हाई बीम है और यह लोग बीम में ऐसा रहेगा पिछ अपर इस बल्ब का जो थ्रो है वह काफी अच्छा है और ब्रैटनेस भी बढ़िया है कि अच्छा है और यह अच्छा है और यह अच्छा है कि अच्छा है और यह अच्छा है और यह अच्छा है कि अच्छा है और यह अच्छा है और यह अच्हा गका Laod झाल झाल